हम अपनी मेहनत से, अपनी ईमानदारी से, अपनी ताकत से हम, हम यहाँ तक आज पहुँचे हैं। हम, हमारे अंदर परिवारवाद नहीं है। हमारे पिताजी नौकरी करते हैं, मैं परिवारवाद के खिलाफ नहीं हूँ। डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बन सकता है, बिजनेसमैन का बेटा बिजनेसमैन बन सकता है, तो राजनीतिज्ञ का बेटा भी राजनीतिज्ञ बन सकता है, बशर्ते कि उसके अंदर काबिलियत होनी चाहिए। आपके आप सुपुत्र हैं, भाई हैं मेरे छोटे Deepender Hooda जी, मैं नहीं समझता कि राजनीतिक रूप से परिपक्व है। ठीक है, आपके भरोसे आपकी छत्र छाया में चल रहे हैं। और आम Haryana में कहावत है, बड़े के नीचे बड़ नहीं जामे करदा, पेड़ के नीचे कभी पेड़ नहीं उगता। जब तक आपका साया उस पर रहेगा वो राजनीतिक रूप से पनप नहीं पाएगा। ये मेरा तजुर्बा है। हमने ग्राउंड से आए हैं, हमने बहुत मेहनत की है। आपके सुपुत्र ने कोई मेहनत नहीं की। वो 2005 में एमपी बना तो आपकी बदौलत आप मुख्यमंत्री थे, 2009 में एमपी बना तो आपकी बदौलत आप मुख्यमंत्री थे, 2014 में एमपी बना Deepender भाई तो आपकी बदौलत बना, आप उस समय मुख्यमंत्री थे। 2019 में चुनाव लड़ा, पहला मौका आया था, आप भी हारे सोनीपत से, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट खुद Hooda जी और Deepender जी भी हारे, दोनों हारे क्योंकि आप मुख्यमंत्री नहीं थे इसलिए हारे। अरे आप, आपका, आपका बस चले तो सबको उड़ा दें, सिर्फ पुत्र मोह में। आप काबिलियत के आधार पर लोगों को मौका दो, नौजवानों को। आज कांग्रेस पार्टी के अंदर युवाओं की फौज खड़ी होती, वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी, देखिए आप नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज पूरा भारत चमक रहा है। उनकी सोच है सामाजिक सोच, परिवारवाद नहीं है ना, सोच ही नहीं है। वो कहीं से भी लाके किसी को भी मौका दे देते हैं, ये सोच है उनकी और इसी सोच का मैं कायल हूँ उनकी। आज उनका एक नारा है, सबका विकास, सबका साथ, सबका विकास और हमारा प्रयास, सबका प्रयास के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं।
सबका साथ।
Haryana में मनोहर लाल खट्टर जी, उनका नाम ही मनोहर है, मनोहर नीतियों से Haryana को चला रहे हैं। निश्चित रूप से लोग कुछ भी गए, लेकिन मैं मानता हूं अगर इस व्यक्ति, इस व्यक्ति के अंदर सादगी सबसे बड़ी बात है, सादा जीवन है। मुझे एक बार मिलने का मौका मिला, मैं प्रभावित हूं मनोहर लाल खट्टर जी की नीतियों से और उनके काम के करने के तरीकों से। तो ये सब बातें हैं। अगर आज भूपेंद्र सिंह Hooda जी सबको साथ लेकर के चलते तो कांग्रेस का ये हशर ना होता। और मैं आपको कहता हूं, Haryana में कांग्रेस कभी अगले 20 साल तक नहीं आएगी अगर यही हालात रहे। सिर्फ भूपेंद्र सिंह Hooda को चौधरी बना के रखा और उनको ही बागडोर सौंप के रखी। भूपेंद्र सिंह Hooda जी, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, 95 साल तक राजनीति करेंगे क्या आप? किसी को आगे नहीं आने देंगे? तो ये, ये, ये दुर्भाग्य है।
जीटी रोड बेल्ट का जिक्र करूंगा। जीटी रोड बेल्ट पर दिन ब दिन कांग्रेस कमजोर होती जा रही है। अशोक तंवर ने भरसक प्रयास किए, पानीपत कांग्रेस के मंच पर रैली भी की, कुमारी शैलजा ने भी प्रयास किए, इन दोनों को जो हशर हुआ वो सबने देखा। अब उसके बाद आप निशाने पर।
देखिए, ये स्वाभाविक है, मैं कभी बात नहीं करूंगा। पूरा Haryana मेरा, पूरा भारत मेरा है। मैं भारत से प्रेम करता हूं और मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूं कि मैंने भारत की इस पवित्र धरती पे जन्म लिया है। मैंने इस ऋषि मुनियों की, संतों की पवित्र धरती पे जन्म लिया है और मैं Haryana की धरती पे, यहाँ जहाँ भगवान कृष्ण आए हैं, Haryana यानी कि हरि का आना, और मैंने वहाँ जन्म लिया कुरुक्षेत्र की धरती पे, जहाँ भगवान कृष्ण ने जी ने गीता को उपदेश दिया, जहां उन्होंने कहा यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारता अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। वो कहते हैं कि भाई जब जब अधर्म बढ़ा है, जब जब धर्म की हानि हुई है, तब तब मैं आया हूं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।